हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब। तो आज मैं आप सबके साथ एक ऐसी वैकेंसी शेयर करना चाहता हूं जो आज ही अपडेट हुई है और जो भी कैंडिडेट बीटेक किए हुए हैं इन कंप्यूटर साइंस, इलेक्ट्रॉनिक्स या बीसीए, वो बेसब्री से इस वैकेंसी का इंतजार कर रहे थे। तो मैं आज आपको इसकी कंप्लीट डिटेल देने वाला हूं। ये एग्ज़ाम कब होने वाला है या कब इसके लिए जो जो रिक्वायरमेंट्स है, सिलेबस कैरिकुलम क्या है, आप इसकी प्रिपरेशन किस तरह से कर सकते हो, तो ये सब जानने के लिए इस वीडियो को टिल एंड तक देखिएगा। तो राजस्थान सरकार ने अभी जो आपका R S M S S B जो डिपार्टमेंट है उसने अभी एक पोस्ट अनाउंस की है इंफॉर्मेटिक असिस्टेंट की, सूचना सहायक की। लगभग आपकी तेरह सौ दो पोस्टें आई हैं और इस वैकेंसी के अंदर जो भी कंप्यूटर से रिलेटेड क्वालिफाइड हैं वो सभी इसके लिए एप्लीकेबल है। तो चलिए अपने पूरा नोटिफिकेशन देखते हैं कि क्या क्या दिया गया है, क्या क्या रिक्वायरमेंट्स हैं। तो सबसे पहले अगर अपनी बात करें तो आपके पास टोटल वैकेंसी जो आई है वो हमारी आई है ये आपकी तेरह सौ दो पोस्टें। टोटल वैकेंसी हमारे पास है तेरह सौ दो और इस एप्लीकेशन को भरने के लिए जो आपका स्टार्ट डेट है वो रही आठ मार्च दो हज़ार अठारह से। ये आप अप्लाई कर सकते हो ऑनलाइन। अभी सिर्फ और सिर्फ इन्होंने नोटिफिकेशन दिया है और लास्ट डेट रखा गया है छह अप्रैल दो हज़ार अठारह। जॉब लोकेशन आपकी राजस्थान में रहेगी, टी एस पी एरिया या नॉन टी एस पी एरिया, और पे स्केल बहुत ही अच्छा है, छब्बीस हज़ार तीन सौ लगती ही आपको ये जो फिक्स सैलरी है ये आपको मिलेगी छब्बीस हज़ार तीन सौ जो डिसाइड की है राजस्थान सरकार के द्वारा। तो अब नेक्स्ट देखते हैं इसके अंदर अपने, तो नेक्स्ट आप इसके पास क्वालिफिकेशन की बात करें तो क्वालिफिकेशन आप क्या क्या इसमें रख सकते हो। सबसे पहले अगर अपने बात करें तो आपके पास computer science, I T, computer application, electronics से कम्युनिकेशन के अंदर डिग्री होनी चाहिए, चाहे वो आपकी बी सी ए है या आपकी बीटेक है या आर टी यू से आप जो बी ई करते हो आप वो भी टारगेट कर सकते हो। Then या फिर आपके पास पी जी डी सी ए है या ओ लेवल का सर्टिफिकेट है तो ये आपके पास होना चाहिए। साइड बाय साइड आपके पास टाइपिंग का भी नॉलेज होना चाहिए, हिंदी और इंग्लिश बोथ। ये बात रखी गई है यहाँ पर, हिंदी की टाइपिंग भी चाहिए और इंग्लिश की टाइपिंग भी चाहिए, क्योंकि इसके दो एग्जाम्स होने वाले हैं। पहला रिटन एग्जामिनेशन जिसमें आपके जो आपकी क्वालिफिकेशन है, आपने ग्रेजुएशन तक जितना भी पढ़ा है वो आपका सिलेबस कैरिकुलम रहेगा, मैं आपको बताऊंगा वो। साइड बाय साइड सेकंड जो टेस्ट होगा उसके अंदर आपको हिंदी और इंग्लिश की टाइपिंग मांगी गई है। कितनी क्वालिफाइड है ये, कितनी स्पीड होती है वो डिपेंड करता है कि क्वालिफिकेशन आपकी कितनी रहेगी। Then अगर अपनी बात करें नेक्स्ट अगली बात की कि अगली आपकी जो एज लिमिट रखी गई है वो इसमें जो रखी गई है वो रखी गई है मिनिमम इक्कीस साल और मैक्सिमम थर्टी फाइव ईयर्स। बाकी जो एज रिलैक्सेशन है वो वैसे ही रहेंगे, ओ बी सी के लिए रहता है, जो एस सी एस टी के लिए या फिजिकली हैंडीकैप या एक्स सर्विसमैन, वो वैसे ही आपके जो राजस्थान के अंदर अप्लाई होते हैं वो महिलाओं के लिए भी अलग रहता है, वो वैसे ही रहेंगे। लेकिन एक नॉर्मल कैंडिडेट के लिए इक्कीस साल से लेकर पैंतीस साल की जो एज है वो आपकी रहेगी। अब हमने वैकेंसी डिटेल देखते हैं कि आपकी जो नॉन टी एस पी एरिया है, नॉन ट्राइबल एरिया, उसके अंदर कितनी वैकेंसी है। जनरल की अगर अपने बात करें तो जनरल की पाँच सौ ग्यारह पोस्टें हैं और एस सी एस टी की एक सौ चौंसठ और दो सौ सात पोस्टें। Then अगर अपने बात करें आपकी अदर जो नॉन टी एस पी एरिया है, सॉरी टी एस पी एरिया है, उसके अंदर कितनी पोस्ट रखी गई है, तो वो पोस्टें अब अपने देखते हैं कि कितनी है। वो पोस्टें हैं हमारे पास इकतीस, ट्राइबल आपकी जो एरिया है उसके अंदर आपकी इकतीस पोस्टें हैं, एस सी के लिए सात पोस्टें हैं, एस टी के लिए निन्यानवे। तो पोस्टों की कमी नहीं है, हमें तो सिर्फ एक पोस्ट चाहिए जिस पर आपको चाहिए होता है कि आप आ, सिलेक्शन लें। और मेरा टारगेट यही रहता है कि आपको जो अभी ये वैकेंसी है, मैं खुद बीटेक किया हूँ, तो मेरा टारगेट यही रहेगा कि बहुत जल्द आपको इसकी वीडियोस भी मिलें ताकि आप जल्दी से जल्दी आप इस एग्जाम के लिए प्रिपेयर कर सकें। एप्लीकेशन फ़ी अगर देखें तो एप्लीकेशन फ़ी जो रखी गई वो जनरल कैंडिडेट के लिए रखी गई है चार सौ पचास रुपये, ओ बी सी के लिए तीन सौ पचास और एस टी एस टी और पी डब्ल्यू डी के लिए आपकी रखी गई दो सौ पचास रुपये। तो ये आपकी एप्लीकेशन फ़ी डिटेल है। Then अगर अपने बात करें नेक्स्ट जो अपने को देखना है, नेक्स्ट है सिलेक्शन प्रोसेस। इसमें जो सिलेक्शन प्रोसेस होगा वो आपके दो टेस्ट होंगे। पहला जो फर्स्ट वन रखा गया है वो रखा गया है आपका रिटन एग्जामिनेशन। रिटन एग्जामिनेशन में जो भी आपने कंप्यूटर रिलेटेड जो भी आपके सिलेबस कैरिकुलम है वो आपका रहेगा। Then typing test, typing test आपका बोथ लैंग्वेज में होगा, हिंदी भी भी और इंग्लिश में भी। तो आपको इसके लिए दोनों के लिए प्रिपेयर करना पड़ेगा। अभी से आप इसकी प्रिपरेशन शुरू कर दीजिए क्योंकि बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है और अगर आप इसमें लग जाते हैं तो आपको डेफिनेटली आगे पूरे कैरियर में किसी और पोस्ट पर जाने की जरूरत नहीं है। बहुत अच्छा आपको ये रिस्पॉन्स देगा। Then अगर अपने बात करें how to apply, आप इसके लिए कैसे अप्लाई कर सकते हैं, तो इसका ये पूरा प्रोसीजर है। सबसे पहले आपको इसकी वेबसाइट पर जाना होगा W W W dot R S M S S B dot Rajasthan G O V dot in. Then आपको उसके बाद अप्लाई ऑनलाइन के जो भी आपका ऑप्शन होता है उस पर क्लिक करना होगा। Then register करना होगा as a new user. Then उसके बाद आपको अपनी S S C I D, S S O I D भी बनानी पड़ेगी। तो बहुत आसान है, आप किसी से भी आप खुद ये फॉर्म भर सकते हैं। तो ये पूरा प्रोसीजर आप नोट आउट डाउन कर लीजिएगा और उस पर आप इस तरह से रजिस्टर कर सकते हैं। Then अगर अपनी बात करें इसके बाद इसका सिलेबस कैरिकुलम या अदर चीज़, तो अगर यहाँ पर सिलेबस की बात की जाए तो ये पूरा जो आपका थ्योरी पेपर है उसको, जो आपका पेपर फर्स्ट थ्योरी में होने वाला है उसका सिलेबस कैरिकुलम है। कंप्यूटर सिस्टम का ओवरव्यू आना चाहिए, जो भी एप्लीकेशन ऑर्गेनाइजेशन है वो आना चाहिए, then representation of data, then आपका सभी तरह के ऑपरेटिंग सिस्टम्स, आपका उसके बाद word processing, M S Word, spreadsheet, इसकी सारी नॉलेज होनी चाहिए। यानी कि फाइल ट्रांसफर प्रोटोकॉल जितने भी आपके होते हैं उसकी आपको नॉलेज होनी चाहिए। इंटरनेट, डब्ल्यू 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 का आपको पूरा नॉलेज होना चाहिए, conferencing, video conferencing, e commerce का, then algorithms जो भी है, C language, C C plus plus या लूप या एरे कैसे बनते हैं, फंक्शंस कैसे बनते हैं, वो भी आपको करना होगा। साइड बाय साइड आपको कुछ अदर भी आपको पढ़ना होगा, जैसे कि जनरल नॉलेज ऑफ कंफर्ट, जैसे कि general knowledge, current affairs relating to India and Rajasthan, India और राजस्थान का करंट अफेयर आना चाहिए, और नॉर्मल जो टेक्नोलॉजी यूज होती है यहाँ पर उसके बारे में आपको नॉलेज होनी चाहिए। तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट पेपर सेकंड के बारे में। पेपर सेकंड में आपके पास क्या होगा? पेपर सेकंड में आपके पास यहाँ पर बाइलिंगुअल हिंदी और इंग्लिश दोनों में आपको यहाँ पर करना होगा। तो स्टूडेंट्स ये पूरा प्रोसीजर था सिलेबस कैरिकुलम, और ये वैकेंसी आपके लिए बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है, तो इस अपॉर्चुनिटी को मिस नहीं करना है, आपको फॉर्म भरना है, अच्छे से प्रिपेयर करना है। और मेरी तरफ से आप सभी को गुड लक, बहुत अच्छे से प्रिपेयर कीजिएगा, वैकेंसी आ चुकी है। Thank you students.